तो गाइज अब हम देखेंगे कि Present Indefinite Tense में ही हम Which को कैसे By Which में बदलते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ रूल लिखा है Present Indefinite Tense का passive voice rule, Which को By Which में कैसे बदलते हैं, यानी मैंने मतलब कहने का मतलब Which को By Which कैसे बदलते हैं, यानी यहाँ मैं आप में लगा लीजिएगा कि Which को हम By Which में कैसे बदलते हैं। मैं लिख दे रहा हूं Which को By Which में कैसे बदलते बदलते हैं, ये रूल है इसका, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पे तो Which को By Which में ऐसे बदला जाएगा। मान लीजिए Active का सेंटेंस ऐसे दे दे आपको, ऐसे लिख दे कि which man, which man calls you here, कौन सा आदमी आपको यहां बुलाता है। Which man calls you here, कौन सा व्यक्ति आपको यहां बुलाता है। ये देखिए ऐसा आ रहा है, देखो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में ऐसा आ रहा है, तो ये Present Indefinite Tense ही है, ये इसकी पहचान होगी। Present Indefinite Tense में do not does not आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस ई एस आता है, है ना। तो which man calls you here, कौन सा आदमी आपको यहाँ बुलाता है। अब कह रहा है इसका पैसेज बनाइए। तो जैसे ही आपको which man, Which कभी भी अकेला नहीं आएगा इसमें ACTIVE PASSIVE में, which man, which women, which doctor, which teacher, which, uh, which girl, which wife, ऐसे करके देगा सेंटेंस, which cow, which dog, ऐसे। तो कुछ नहीं करना है। तो आपको क्या करना है, आपके लिए मैं एक रूल बता दे रहा हूं कि जब आप इसे Active से PASSIVE VOICE बनाएंगे, जब आप Active से PASSIVE VOICE बनाएंगे, है ना, तो इसके लिए आपको एक रूल करना होगा जो मैं आपको बता दे रहा हूं। वो रूल क्या है कि, अ, इसके लिए आपको ये करना है, बेटा मैं लिख दे रहा हूँ रूल को, है ना, थोड़ा सा आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे लगाना है बाय और ये आ जाएगा हमारा Which, और Which के बाद क्या करना है आपको बताते हैं आपको। Which के बाद ये जो नाउन है यहाँ पर, है ना, ये जो नाउन है ये नाउन ऐसी की ऐसी आ जाएगी, ये सेम नाउन ऐसी की ऐसी उतर जाएगी। तो ये हो जाएगा ऐसे बाय और ये हो जाएगा Which, और ये जो मैन वाला मैन है ये ऐसी का ऐसी आ जाएगा, बस कुछ नहीं करना। तो मैं आपको यहाँ पे पूरा रूल ही लिख देता हूँ आपको, यार दिक्कत ही ना हो, है ना, प्रॉब्लम ही खत्म कर देते हैं आपकी। तो ये मैंने बना दिया बाय, फिर Which और प्लस में नाउन, एन से मैंने क्या लिख दिया नाउन, ये लीजिए नाउन भी लिख दी मैंने, बस। तो अब यहाँ पे याद रखिएगा यहाँ पर कि, अ, यहाँ पर आप याद रखिएगा इस तरीके से कि N O U N noun then plus. तो By Which के साथ ये जो Which लिखा है मैंने यहाँ पर, है ना, थोड़ा सा और साफ लिख देते हैं, नहीं तो बच्चों को प्रॉब्लम हो जाती है, सोचते हैं क्या लिख दिया सर ने, Which, है ना। एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, बस Which हो गया, डन। अब देखिए क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना। यहाँ पर ये जो विच मैन है, विच मैन दे रहा है, तो ये जब विच मैन है इसके साथ जो नाउन आएगी वो सेम ऐसी बन के आ जाएगी, By Which मैन। तो देखो मैंने रूल है By Which प्लस नाउन, तो ये जो नाउन है मैन की मैन आ गया, तो बन गया। तो ये था हमारा पैसिवाइज रूल, ये है हमारा, ये पैसिवाइज रूल है। तो विच मैन को मैंने बना दिया By Which मैन, तो नाउन का मतलब मैन है, नाउन का मतलब क्या है यहाँ पे, ये मैन है भैया, तो यह क्या By Which मैन अब आ गया। फिर आप यहाँ पे ये देखो, इसमें ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बनाना है हमें, तो वर्ब की फॉर्म के बाद जो ऑब्जेक्ट आता है वही पैसिव का सब्जेक्ट बनता है हमारा। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, Present Indefinite Tense का ऑब्जेक्ट, तो वर्ब की फॉर्म के बाद ऑब्जेक्ट कौन आ रहा है, और यू, और यू का क्या आएगा यू, और यू के साथ क्या आता है आर, ठीक है। तो अब देखो सेंटेंस बन गया, by which noun, by which man, by which man आ गया। Present Indefinite Tense का ऑब्जेक्ट यहाँ पैसिव का सब्जेक्ट बनकर आएगा। तो मैंने बताया वर्ब की फॉर्म के बाद, वर्ब की फॉर्म के बाद जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट आता है उसको सब्जेक्ट बना दे यू, और यू के साथ क्या आएगा आर, तो यहाँ पे आर आ गया आपका, हाँ आर आ गया। अब क्या करना है, आर आने के बाद हमें क्या चाहिए, Present Indefinite Tense की फर्स्ट फॉर्म को यहाँ पे थर्ड फॉर्म बना देंगे। तो कॉल्स का क्या हो जाएगा हमारा, कॉल्ड हो जाएगा, और बचा कुचा में क्या आ जाएगा हमारा, हियर हो जाएगा। तो ये बन गया मेरा PASSIVE VOICE. तो By Which man, oh which man calls you here, by which man are you called here, इस तरीके से हम PASSIVE VOICE बना लेंगे। डन। तो इस तरीके से हम एक्टिव का पैसिव बनाएँगे। आपको एक एग्जांपल और लेता हूँ तो आपको, आपको और समझ में आएगा ना। चलिए एग्जांपल लेते हैं, एक और एग्जांपल हम यहाँ पर लेते हैं दोस्तों, ताकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। चलिए एक एग्जांपल और लेते हैं। इस तरीके से मैंने लिखा कि which girl, which girl deceives, मैंने लिखा विच गर्ल, मैंने यहाँ पे लिखा एग्जाम्पल में which girl D E C E I V E S, which girl deceives, which girls, मैंने यहाँ पे लिखा कि विच गर्ल डिसीव्स, uh, मी। अब मैंने यहाँ पे ले लिया यहाँ पे क्वेश्चन मार्क। अब ये कह रहा है कि इसका पैसेज बनाइए, विच गर्ल डिसीव्स मी, कौन सी लड़की आपको धोखा देती है, विच गर्ल्स डिसीव्स यू, है ना। अब इसका जब PASSIVE VOICE बनाएँगे आप तो करना क्या है, विच गर्ल का क्या कर लेंगे बेटा आप, विच गर्ल को आप क्या कर लेंगे, by which, by which girl, by which girl हो गया। By Which गर्ल यानी देखिए जो विच गर्ल यानी जो नाउन है उसको क्या करेंगे, By Which नाउन, तो बाय लगा के विच गर्ल को विच गर्ल ऐसी का ऐसी उतार दिया, तो By Which गर्ल हो गया। अब इसमें ऑब्जेक्ट कौन है, डिसीव्स, डिसीव्स के बाद कौन आ रहा है ऑब्जेक्ट, मी आ रहा है। मी का क्या करोगे, आई, और आई के साथ क्या आता है, एम, है ना, आई के साथ क्या आता है, एम आता है। तो ये देखिए तो मैंने अब यहाँ पे बना दिया इसको ऐसे करके एम और आई, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट और आई के साथ क्या था एम। तो देखो By Which नाउन, तो By Which noun girl noun हो गई, इज एम आर, जो ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बनाए तो आई के साथ एम आ गया, एम आ गया सर। Present Indefinite Tense का ऑब्जेक्ट यहाँ सब्जेक्ट बनकर आएगा, तो इसमें देखिए क्या है, ये ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बनकर आ गया और इसके हिसाब से हेल्पिंग वर्ब मैंने एम लगा ली। फिर क्या चाहिए, Present Indefinite Tense की फर्स्ट फॉर्म यहाँ थर्ड फॉर्म बनकर आएगी, तो डिसीव्स का क्या हो जाएगा, डिसीव्स का हो जाएगा हमारा डिसीव्ड, और ये बन गया हमारा पैसिवाइज, हमारा पैसिवाइज बन गया। Which girl deceives मी, कौन सी लड़की मुझे धोखा देती, तो By Which girl am I deceived, किस लड़की के द्वारा मुझे धोखा दिया जाता है। ऐसे हम इसका पैसिवाइज बनाएँगे बेटा। तो चलिए एक दो एग्जाम्पल और लेते हैं इसके। I hope समझ में आ रहा होगा आपको, मैं उम्मीद करता हूँ। चलिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं। चलिए अब मैंने लिखा यहाँ पे, इसका थोड़ा सा एग्जाम्पल दूसरे तरीके से लेते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा कि which, which boy, which boy abuse, which boy abuse you, लिखा है मैंने which boy abuse you, abuse, uh, him कर देते हैं। चलिए यहाँ पे मैं लिख दिया हिम, है ना, क्वेश्चन मार्क लगा दिया मैंने पे। Which boy abuse him, कौन सा लड़का उसको गाली देता है, कौन सा लड़का उसको गाली देता है। अब कहते हैं इसका पैसिव बनाइए, तो ये जो विच बॉय है इसका जब पैसिव आप बनाएँगे बेटा तो क्या करते हैं हम, बाय का बाय लगाया और विच बॉय जो नाउन है वैसे का वैसे ही आ गया। देखो By Which नाउन, तो विच नाउन का क्या हो जाएगा, ये जो बॉय नाउन ही तो है, तो ये पूरा का पूरा हो जाएगा By Which बॉय। अब इसमें ऑब्जेक्ट कौन है, ऑब्जेक्ट हिम है। हिम का क्या करोगे आप, ही करोगे, और ही के साथ बताओ इज एम आर, तो ही के साथ क्या आता है, इज, इज आ गया। ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट ये आ गया आपका हिम, हिम का ही सब्जेक्ट आ गया। अब क्या चाहिए मुझे, थर्ड फॉर्म चाहिए। अब्यूज की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, अब्यूज्ड। बन गया ना क्वेश्चन हमारा ऐसे करके। तो विच बॉय अब्यूज हिम, कौन सा लड़का उसको गाली देता है, तो By Which boy is he abused, किस लड़के के द्वारा, कौन से लड़के के द्वारा उसको गाली पड़ती है या उसको गाली दी जाती है। तो इस प्रकार से हम इसका पैसिवाइज बनाएँगे। अब मान लीजिए कि वो एग्जाम, ये समझ में नोट डाउन करते रहिएगा गाइस इनको, है ना, प्लीज। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एक और एग्जाम्पल इसके अंदर। अगर मान लो अब कि जो बीच वाला सेंटेंस है हमारा, कौन सा सेंटेंस हमारा, विच वाला है, नेगेटिव में यूज हो जाए, विच का प्रयोग नेगेटिव में हो जाए, तो, तो क्या करेंगे आप। मान लीजिए अब ऐसे दे दे कि which man does not, which man does not give her money, which man does not give her money, give her money. एक सेकेंड, अब मैंने यहाँ पे लिख दिया हर, मैंने यहाँ पे बनाया कि which man does not give her money, कौन सा आदमी उसको पैसे नहीं देता, कौन सा आदमी उसको पैसे नहीं देता है। तो वेरी सिंपल, करना क्या है यार दोस्तों, मैंने बताया कि बहुत आसान है यार पैसिव बनाना, तो अब आप, आपको भी आसान लग रहा होगा। तो विच मैन का क्या हो जाएगा, By Which मैन। अब यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्ट कौन है, मैंने बताया कि अब देखो वर्ब की फॉर्म कौन है, गिव है। अब गिव के बाद ये भी ऑब्जेक्ट है और ये भी ऑब्जेक्ट है। मैंने बताया कि अगर एक एक्टिव सेंटेंस में दो दो ऑब्जेक्ट दे दे तो हम पहले वाला लेते हैं, मोस्टली हम पहले वाला ही लेते हैं। तो हर का क्या हो जाएगा, शी, और शी के साथ क्या आता है, इज। तो अब देखिए मेरा पूरा रूल फॉलो हो गया, by which noun, by which man noun आ गई। Present indefinite tense था ये क्योंकि इसमें डज नॉट आ रहा है। Present indefinite tense का ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बना और इसके हिसाब से इज आ गया, इज आ गया, यहाँ तक फॉलो हो गया। अब इसमें देखिए नॉट आ रहा है, तो क्या करना है, अगर नॉट आएगा तो ये जो सब्जेक्ट बनेगा ना, इसके बाद आपको नॉट लगाना है, इस सब्जेक्ट के बाद आपको नॉट लगाना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ सब्जेक्ट के बाद नॉट लग जाएगा, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाना है तो सब्जेक्ट के बाद नॉट आ गया। फिर क्या चाहिए, Present Indefinite Tense की फर्स्ट फॉर्म यहाँ थर्ड फॉर्म बनकर आएगी और गिव की थर्ड फॉर्म हो जाएगी हमारा गिवन, और इसके बाद बच्चा कुचे में क्या आ जाएगा हमारा मनी। तो बेटा हम इस तरीके से, इस तरीके से हम इसकी By Which का हम पैसिवाइज इस तरीके से बनाएँगे। आई बात समझ में दोस्तों? तो ये हो जाएगा हमारा गिवन और इसका हम पैसिवाइज ऐसे बना देंगे। Which man does not give her money, कौन सा आदमी उसको पैसे नहीं देता, तो पैसिव बनेगा by which man is he is she not given money, किस आदमी के द्वारा उसको पैसे नहीं दिए जाते। तो ये था हमारा विच का Present Indefinite Tense में पैसिवाइज रूल।